राजस्थान में 2023 में कुल जब्ती का आंकड़ा 1000 करोड़ रुपए को पार कर गया है। अधिकारियों के मुताबिक इस साल कुल जब्ती में तीन गुना बढ़ोतरी हुई है, जो 2021 में 322 करोड़ रुपए, 2022 में तीन करोड़ रुपए और 2023 में अब तक 1021 करोड़ रुपए है। विधानसभा चुनाव से पहले क्या हुई बड़ी कार्यवाही?
राजस्थान में होने वाले विधानसभा चुनाव से पहले पिछले पंद्रह दिनों में दो करोड़ रुपए कैश जब्त किया गया है। चुनाव के मद्देनजर पुलिस, उत्पाद शुल्क, आयकर और अन्य प्रवर्तन एजेंसियों द्वारा कड़ी निगरानी रखी जा रही है। अवैध नकदी, शराब, ड्रग्स, सोना, चांदी आदि की जब्ती में एक नया रिकॉर्ड बनाया गया है। 2023 में कुल जब्ती का आंकड़ा 1000 करोड़ रुपए को पार कर गया है। अधिकारियों के मुताबिक इस साल कुल जब्ती में तीन गुना बढ़ोतरी हुई है, जो 2021 में 322 करोड़ रुपए, 2022 में तीन करोड़ रुपए और 2023 में अब तक 1021 करोड़ रुपए है। मुख्य निर्वाचन अधिकारी प्रवीण गुप्ता ने बताया कि जून से चुनाव आयोग सभी प्रवर्तन एजेंसियों के साथ सीधे समन्वय में काम कर रहा है। तब से 648 करोड़ रुपए की नकदी और अन्य सामग्री जब्त की गई है। पिछले पंद्रह दिनों में दो करोड़ रुपए की नकदी और अन्य सामग्री जब्त की गई है। उन्होंने बताया कि पुलिस, आयकर विभाग और सीमा शुल्क विभाग ने 30.40 करोड़ रुपए का सोना, चांदी और अन्य कीमती धातुएं जब्त की है। विभिन्न एजेंसियों द्वारा चौरासी करोड़ रुपए की मुफ्त वस्तुएं और अन्य वस्तुएं भी जब्त की गई है। Bureau report, GSTV.